ये family therapy क्या है? आपने बहुत जगा लिखा हुआ देखा होगा psychologist, family therapist, counselor बहुत बार हम confused होते हैं कि family therapy क्या है? कि family therapy का मतलब है कि हम बच्चे को भी देखते हैं बढ़ों को भी देखते हैं, बुरों को भी देखते हैं अगर हम फैमिली थेरपी का prescription बिलता है क्या वो basic counseling से अलग है, ये सारे ही topics और इनसे जुड़े questions को लेकर, आज मैं आपसे फिर जुड़ गई हूँ, नवशकार मैं हूँ, Dr. Neha Mehta, मैं clinical psychologist यानि केक मनो विज्यानिक हूँ, मेरा clinic हिसार हर्याना में है, और मैं आपके साथ जुड़ती रहती हूँ, और share करना, obviously याप करेंगे मुझे पता है, तो चलिए हम शुरू करते हैं कि, कैसे आप family therapist बन सकते हैं, और family therapy होती क्या है, देखे, family therapy वहाँ काम करती है, जहाँ family involved है, जरूरी नहीं है कि वो family में marital relation होना चाहिए, या हम सब साथ में रहते हैं, तो वही family होती है, family extended भी हो सकती है, nuclear भी हो सकती है, join भी हो सकती है, अगर आप hostel में चार लोग रहते हैं, तो वो भी एक family का ही रूप है, family therapy का मतलब है, सिरफ एक इंसान से नहीं, एक group of individuals से बात करना, वो family में चार लोग हो, पांच लोग हो, दस लोगो, this is a type of a group sessions, family therapist वो इंसान है, जिसके अंदर ये quality होनी चाहिए, कि वो अगर छे इंसान से बात कर रहा है, जो कि एक family में रहते हैं, तो वो उन सब की personality को equally non-biased होकर सोच पाए, अब family therapy apply कहां होती है, देखे family therapy वहां काम करती है, है ये एक regular counselling method, लेकिन ये वहां apply होती है, जहां family की distortment शुरू होती है, family therapies, family counselling आपने बहुत ऐसी जगा देखा होगा, जहां legal issues होते हैं, जिसे dory case है, property cases है, या fight among the brothers है, ये बहुत common cases है, जहां family की तोडने तक बात आ जाती है, जिसे mother-in-law ये daughter-in-law का कोई case, family में communication का issue है, क्योंकि family का background है communication, family बनती तब है जब communication हो, और अगर communication ही रुख गई, आप लडाईयों पर आ गए, आपके verbals हो गए, आप argue कर रहे हैं, violence शुरू हो गया है, कोई abuse शुरू हो गया है, और ऐसे में सबसे ज़ादा चाहिए family therapies, family therapies पूरी family को consider करते हुए, ऐसा होता है कि family therapist बीच में बैठता है, और जितने भी जने हैं वो आसपास बैठते हैं, सब अपना point of view और perspective रखते हैं towards a common problem, ये group में नहीं होता है, बहुत बार ये one-to-one sessions होते हैं, पूरी family को साथ में बुलाया जाता है, और फिर एक की करके सब का perspective देखा जाता है, आपने ऐसा सुना होगा ना, पहले के जमाने में पूरी महफिले लगके problem solve होती नहीं, चाचा बैठे हैं, मामा बैठे हैं, फूपा बैठे हैं, प्रोफेशनलिजम में ऐसा नहीं होता है, तो अगर आप family therapist बनना चाते हैं, तो एक चीज़ का ध्यान रखना है, वही आदमी family therapist बन सकता है, वही counselor family therapist कर सकता है, जिसको individual को समझना और respect करना आता है, एक family में बड़ा आदमी भी हो सकता है, हर age के लोग हैं, grandfather हैं, grandmother हैं, parents हैं, बच्चे हैं, सास बहु की लड़ाई में हो सकता है, 4-5 लोग हो, marriages में, दो family साथ में मिली हुई हो, तो दोनों family का blend कराना जरूरी है, अगर आप सिर्फ सफरर से बायस हो जाते हैं, कि सोच लीचे, आपके पास बेटा आता है, कि मेरे father और मेरे grandfather, मेरी बातों को नहीं मानते, तो सरफ बेटे के views से, अगर दोनों को देखेंगे, तो definitely वो family therapy नहीं है, कोशिश करें, कि सब के views को differently रखें, बहुत अच्छी चीज़ है, कि जिस जिस से आप बात कर रहे हैं, सब के notes लगाएं, सब के personalities को जानने की कोशिश करें, एक या एक से ज़ादा family therapist साथ बैट सकते हैं, और फिर एक common solution पे आएं, है ये पारिवारिक सला, एक पारिवारिक meeting जैसा ही, लेकिन इसके अंदर professionalism अपनी जगा नहीं भूलना चाहिए, एक consent form की मैं बात करूंगी, कभी कभार ऐसे होता है कि हमारे पास जो client आता है, हम सिर्फ उसका consent लेते हैं, कि मैं आपके दादा से बात कर लूँ, मैं आपके नाना से बात कर लूँ, अगर आप family में 6 लोगों से बात कर रहे हैं, तो 6 लोगों का आपको consent लेना जरूरी है, सबकी individuality को परखना जरूरी है, बहुत ज़ादा जरूरी है कि आप खुद भी अपने सफरर के दिमाग से ना सोचे, अपने point of view के दिमाग से ना सोचे, कोशिश करें कि सबको समझते हुए common सलाप पर आएं, अब कोई यह पूछेगा कि माँ family therapy में sessions कितने होते हैं, क्या यह लंबा चलता है, ऐसा जरूरी नहीं है, problem to problem पर depend करता है, जैसे कोई property dispute है, कोई communication issue है, इसने यह बुला, इसने यह बुला, से कम session लेते हैं, क्योंकि कोई ना कोई, कही ना कई, बहुत जल्दी हम sum up कर लेते हैं, लेकिन फिर भी, आप कितने skilled हैं, as a family therapist, आप कितने skills हैं, वो family मानना कितना चाती है, consent कितना है आपके पास, उस पर depend करता है, कि आपकी therapy कितना progressively आगे चलेगी, बहुत बार family therapy में हमें एक legal counselor को involve करना जरूरी होता है, वो advocate हो सकता है, पुलिस department का कोई हो सकता है, या family का कोई बड़ा या कोई छोटा हो सकता है, दूसरी family हो सकती है, तो you should be okay for all that, being a family therapist आपको उन सब के connections में होना चाहिए, और अगर आप आपका family therapist इन में से किसी को involve करता है, तो आपसे consent जरूर लेगा, जो कि एक primary source है, तो आशा करती हूँ कि आपको family therapy के बारे में पता चला होगा, जो counselor family therapist बना चाहते हैं, उनको उसमें skills या training लेनी बहुत ज़ादा ज़रूरी है, it is not like कि आप बैटे हैं और आप बोलें कि मैं family therapist हूँ, नहीं, एक course कीजिए, कोई diplomas कीजिए, जो कि बहुत ज़रूरी है अपनी field में skilled होने के लिए, skills psychology में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, experience सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो इस वीडियो को आपने share और like करना नहीं बूलना है, अपने friends के साथ, अपने partner के साथ, अपनी family के साथ, और मेरी channel को subscribe करना नहीं बूलेंगे, मैं और बहुत सारी वीडियो लेके आपके साथ जुड़ती रहूंगी, psychology के issues के बारे में, अगर आप मुझे कोई topic suggest करना चाते हैं, अपनी कोई query पूछना चाते हैं, तो comment section में डालिए, मेरी सारी details, मेरे social media के handles आपको, अपनी मेरी bio में मिल जाएंगे, नीचे link में मैं आपको बता भी सकती हूँ, कि क्या problems हैं और उनकी queries में definitely solve करूँगे, आप मेरे facebook पे भी connect हो सकते हैं, तो आपने जुड़े रहना है, मेरे को share करना, like करना, मेरे channel को subscribe करना तो बिल्कुल नहीं बूला है, नीचे तो आप बहुत important चीज़ मिस कर लेंगे,